बी पी एस सी शिक्षक और अभ्यर्थी दोनों पर सरकार का कहर जारी। नमस्कार और आदाब आप तमाम दर्शक बंधुओं को, मैं हूं एस के चौधरी। दोस्तों, इन दिनों बिहार सरकार बीपीएससी से बहाल तमाम शिक्षकों के ऊपर अपना कहर बरसा रही है, तो वहीं बीपीएससी से बहाल होने वाले शिक्षक अभ्यर्थियों के ऊपर भी अपना कहर बरसाने में कोई कसर नहीं छोड़ रही है। वहीं दोस्तों, बीपीएससी से बहाल तमाम शिक्षकों की सेवा समाप्त की जा रही है, तो उधर बीपीएससी टीआरई थ्री के अभ्यर्थियों पर पटना की धरती पर लाठियां बरसाई जा रही है। आखिर क्या कुछ हुआ है और हो रहा है बीपीएससी शिक्षकों के साथ साथ बीपीएससी शिक्षक अभ्यर्थी के साथ, इससे पहले कि इन तमाम बिंदुओं के ऊपर हम विस्तार पूर्वक चर्चा करें, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल susatyavachan को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया अभी सब्सक्राइब कर लेंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम दोनों ही बिंदु पर चर्चा करेंगे कि आखिर बिहार में बीपीएससी शिक्षकों के ऊपर बिहार सरकार कौन सा कहर बरसा रही है और बीपीएससी शिक्षक अभ्यर्थियों के ऊपर कैसे लाठियां बरसा रही है। आइए सबसे पहले जानते हैं बीपीएससी शिक्षक अभ्यर्थियों के बारे में। दोस्तों, आप सभी अवगत है कि बीपीएससी टीआरई थ्री की परीक्षा हो चुकी है और बीपीएससी टीआरई थ्री का रिजल्ट आना अभी बाकी रह गया है। और रिजल्ट आने से पहले बिहार के तमाम शिक्षक अभ्यर्थी बिल्कुल ही सजग है कि ऐसा ना हो कि बीपीएससी टीआरई टू और बीपीएससी टीआरई वन के अंतर्गत जिस तरह से शिक्षक बहाली में धांधली हुई थी, बाहर के अभ्यर्थियों को बहाल कर दिया गया था और बिहार के अभ्यर्थियों को भटकने के लिए छोड़ दिया गया था, इस पर सजगता दिखाते हुए तमाम अभ्यर्थी बीपीएससी कार्यालय के निकट जाकर प्रदर्शन कर रहे थे और यह प्रदर्शन 12 अगस्त 2024 को निर्धारित थी। दोस्तों, तमाम छात्रों का प्रतिनिधित्व कर रहे थे छात्र नेता दिलीप कुमार और सभी एकजुटता दिखाते हुए बीपीएससी कार्यालय के सामने धरना पर बैठे हुए थे। तमाम अभ्यर्थी इस बात को लेकर धरना पर बैठे थे कि बीपीएससी टीआरई थ्री से संबंधित जिस समय नोटिफिकेशन जारी किया गया था, उस नोटिफिकेशन में इस बात का उल्लेख किया गया था कि वन कैंडिडेट वन रिजल्ट का प्रकाशन किया जाएगा। यानी अभ्यर्थियों का कहना था कि बीपीएससी पहले ही यह घोषणा कर चुकी है कि टीआरई थ्री के अंतर्गत वन कैंडिडेट वन रिजल्ट का प्रकाशन किया जाएगा, इससे तमाम शिक्षक अभ्यर्थियों को बहुत बड़ी राहत मिलेगी। दोस्तों, इन्हीं बातों को लेकर तमाम शिक्षक अभ्यर्थी बीपीएससी कार्यालय के समक्ष धरना पर बैठे हुए थे और उनका कहना था कि जब बीपीएससी द्वारा ही पहले ही इस बात का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है तो अब इस नीति को अपनाने में बीपीएससी पीछे क्यों हट रही है। अभ्यर्थियों का कहना था कि हमें यह शक है कि इस बार भी बीपीएससी टीआरई वन और टीआरई टू के तहत बहाली में बहुत बड़ी धांधली अपनाई जाएगी। तमाम अभ्यर्थी इसी को लेकर सजगता दिखा रहे थे और साथ ही साथ धरना के क्रम में उनका कहना था कि बीपीएससी द्वारा इस बार तमाम अभ्यर्थियों से जुड़े ओएमआर सीट को अपलोड करने के लिए बेल्ट्रॉन सेंटर को इसकी जवाबदेही दी गई है। यानी बीपीएससी द्वारा बेल्ट्रॉन जो एक निजी संस्था है, उस संस्था को यह जिम्मेदारी दी है कि टी आर ई थ्री से संबंधित जितने भी अभ्यर्थी हैं उनका अपना अपना O M R sheet BPSC के वेबसाइट पर अपलोड करे। यानी बीपीएससी ओएमआर सीट को अपलोड नहीं करेगी और बेल्ट्रॉन द्वारा ही उस ओएमआर सीट को अपलोड किया जाएगा। यानी जब कभी भी कोई मामला फंसेगा तो बीपीएससी सीधे शब्दों में यह कह सकेगा कि आखिर ओएमआर सीट के साथ क्या कुछ हुआ, इससे हम बिल्कुल अनभिज्ञ हैं, क्योंकि ओएमआर सीट को हमने नहीं बल्कि निजी संस्था बेल्ट्रॉन ने अपलोड किया था। और इस बात को बार-बार छात्र नेता दिलीप कुमार दोहरा रहे थे कि धांधली करने का एक नया तरीका बीपीएससी द्वारा ढूंढ लिया गया है कि ओएमआर सीट को बेल्ट्रॉन द्वारा अपलोड करने का जिम्मा दिया गया है। इन दो बिंदुओं को वापस लेने को लेकर तमाम शिक्षक अभ्यर्थी बीपीएससी कार्यालय के सामने इकट्ठे हुए थे कि वन कैंडिडेट वन रिजल्ट का प्रकाशन किया जाए और ओएमआर सीट का अपलोडिंग का कार्य बेल्ट्रॉन से हटाते हुए बीपीएससी खुद ब खुद इसे वेबसाइट पर अपलोड करे। अभ्यर्थियों का भी कहना जायज था, क्योंकि शक था उन्हें कि निश्चित रूप से बेल्ट्रॉन सेंटर द्वारा इसमें धांधली की जाएगी, सेटिंग वाले अभ्यर्थियों के ओएमआर के साथ छेड़छाड़ किया जाएगा और यहां तक कि उनके ओएमआर सीट में संशोधन भी कर दिया जाएगा। दोस्तों, अभ्यर्थियों का कहना भी जायज था और उनका शक भी जायज था, परंतु शांतिपूर्ण तरीके से तमाम अभ्यर्थी बीपीएससी कार्यालय के सामने बैठे हुए थे। इसी बीच प्रशासन द्वारा उस जगह को खाली करने का आदेश दिया गया। सबसे पहले प्रशासन छात्रों के नेता दिलीप कुमार से मिले और उन्हें यह जगह खाली करने का आदेश दिया, परंतु शिक्षक नेता दिलीप कुमार ने ये बातें कही कि हम सभी मिलकर शांतिपूर्ण तरीके से यह धरना कर रहे हैं और हम सभी की यह मंशा नहीं है कि देर शाम तक इस धरने पर बैठे रहे। हमारी बातें अगर बीपीएससी के चेयरमैन से हो जाती है तो हम सभी अभी ही खाली कर देंगे, कहीं और जाकर धरना करने की मुझे आवश्यकता नहीं है। दोस्तों, इन बातों को सुनते ही प्रशासन भड़क गई और छात्र नेता दिलीप कुमार का कॉलर पकड़ते हुए अविलंब जगह खाली करने का आदेश दिया। जब उन्होंने जगह को खाली नहीं किया तो उन्हें घसीटते हुए वहां से हटाने का प्रयास किया गया। उसके बाद भी जब छात्र नेता अपने मुद्दों पर डटे रहे, उसके बाद प्रशासन द्वारा उन पर लाठियां बरसाई गई। दोस्तों, एक बात कहना चाहेंगे कि छात्र नेता दिलीप कुमार धरने पर बैठे थे तिरंगा झंडा लेकर। एक बखूबी उन्होंने भारतीय होने का बहुत बड़ी भूमिका निभाई है। उनके ऊपर पुलिस डंडे बरसा रही थी, वो सड़क पर लेटे हुए थे, लेकिन अपने हाथ से झंडे को उन्होंने गिरने नहीं दिया। वाकई अपने आप को क्रांतिकारी होने को आज उन्होंने साबित कर दिया कि मैं वास्तव में एक भारतीय हूँ और भारतीय खुद मिट सकता है, लेकिन तिरंगे को कभी झुकने नहीं देगा। और बातों बातों में पुलिस प्रशासन इतनी उग्र हो गई कि खदेड़ खदेड़ कर एक एक शिक्षक अभ्यर्थियों को भगाना शुरू कर दी। दोस्तों, अभ्यर्थी भी युवा थे, सबसे पहले तो वो नहीं भागने पर अडिग थे, परंतु जब उनके ऊपर लाठियां बरसाई गई तो अंततोगत्वा मार से बचने को लेकर वो सभी भी वहां से फरार हो गए।
किसी तरह वो सभी मिलकर सुरक्षित हो पाए और यह धरना वहीं पर समाप्त कर दिया गया। निश्चित रूप से सरकार के द्वारा अगर तमाम शिक्षक अभ्यर्थियों के ऊपर लाठियां बरसाई गई है तो यह एक बहुत ही शर्मसार करने वाली घटना है, क्योंकि शिक्षक अभ्यर्थी कोई गलत मांग नहीं कर रहे थे। शिक्षक अभ्यर्थी शांतिपूर्ण प्रदर्शन कर रहे थे। शिक्षक अभ्यर्थी पहले भी देख चुके हैं कि टी आर ई वन और टी आर ई टू के अंतर्गत ढेर सारी खामियां नजर आई है और गलत तरीके से बहाली हुई है। वहीं टी आर ई थ्री के अंतर्गत एक बार पूर्व में ही पेपर लीक मामले में परीक्षा को कैंसिल कर दिया गया है, तो आखिर शिक्षक अभ्यर्थी सजगता क्यों नहीं दिखाए? शिक्षक अभ्यर्थी बीपीएससी से मांग क्यों नहीं करे? एक तरफ बिहार सरकार जो माननीय पटना उच्च न्यायालय द्वारा यह फैसला सुना दिया गया है कि टी आर ई वन के अंतर्गत सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी करे, तो सरकार वहां पर अपना कार्य नहीं करती है, सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी नहीं करती है। दूसरी तरफ बीपीएससी टी आर ई टू के अंतर्गत एक भी सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी नहीं किया गया, उस पर बिहार सरकार की नज़र नहीं जाती है। और जब शिक्षक अभ्यर्थी धांधली को लेकर अपनी सजगता दिखाते हैं तो उनके ऊपर लाठियों का प्रहार किया जाता है। निश्चित रूप से बिहार के छात्रों के साथ किया गया यह बहुत बड़ा अन्याय है। वहीं दोस्तों, बीपीएससी शिक्षकों के बारे में कहा जाए तो बीपीएससी टी आर ई वन और टी आर ई टू के अंतर्गत जो भी शिक्षक बहाल हुए थे उसमें ढेर सारे ऐसे शिक्षक थे जो बिहार से बाहर के वासी थे और उसमें ढेर सारे शिक्षक आरक्षण का लाभ लेकर बिहार में विद्यालय अध्यापक बन गए थे। इसके अंतर्गत जहां लगभग सात हज़ार की संख्या में पूरे बिहार से शिक्षकों की छंटनी कर दी गई है, वहीं अभी भी शिक्षक वर्तमान में कार्यरत है। इसके अंतर्गत एक बड़ा कदम उठाते हुए सहरसा जिला शिक्षा पदाधिकारी ने बीपीएससी से बहाल शिक्षकों की सेवा समाप्त करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है, जिसमें टी आर ई वन के अंतर्गत बहाल बीपीएससी प्लस टू शिक्षिका श्रीमती अन्नू, जो कि उत्तर प्रदेश की रहने वाली थी और वह स्टेट पेपर टू में उत्तीर्ण नहीं थी, फिर भी वह प्लस टू की शिक्षिका बन गई थी। अब अंतःगत्वा जिला शिक्षा पदाधिकारी सहरसा की ओर से उनकी सेवा समाप्त करने का पत्र निर्गत कर दिया गया है। वहीं दोस्तों, कुमारी अंतिमा भारती जो उत्तर प्रदेश की रहने वाली थी और वह कक्षा छः से आठ की बीपीएससी शिक्षिका थी। कुमारी अंतिमा भारती को सीटेट पेपर टू में छप्पन प्रतिशत ही मार्क प्राप्त थे, उसके बाद भी वो बिहार में बीपीएससी शिक्षिका बन गई थी। यानी वो महिला आरक्षण के आधार पर बीपीएससी शिक्षिका बनी थी और उनके लिए साठ प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य था। इस आधार पर उन्हें भी सेवा से मुक्त कर दिया गया है। दोस्तों, बताते चले कि कुमारी अंतिमा भारती बीपीएससी टीआरई टू की अभ्यर्थी थी जो शिक्षिका बनी थी। वहीं दोस्तों, श्रीमती फरहत जैबा जो कि झारखंड राज्य की रहने वाली थी और वो बिहार में आकर कक्षा छः से आठ की बीपीएससी शिक्षिका बन गई थी। श्रीमती फरहत जैबा को सीटेट पेपर टू में अंठावन दशमलव पाँच प्रतिशत अंक ही प्राप्त हुए थे, लेकिन महिला आरक्षण का लाभ उठाकर वो बिहार में विद्यालय अध्यापक बन गई थी। अंतःगत्वा जिला शिक्षा पदाधिकारी सहरसा की ओर से उनकी सेवा समाप्ति संबंधी पत्र जारी कर दिया गया है। दोस्तों, श्रीमती फरहत जैबा बीपीएससी टीआरई टू की अभ्यर्थी थी। वहीं दोस्तों, श्री रविंद्र कुमार यादव जो कि उत्तर प्रदेश के रहने वाले थे और वो प्लस टू के शिक्षक थे, उनकी भी बहाली बीपीएससी टीआरई टू के अंतर्गत हुई थी, लेकिन उनके स्टेट पेपर टू में मात्र 48 प्रतिशत ही अंक प्राप्त थे और इस तरह से उन्होंने आरक्षण का लाभ लेकर बिहार में विद्यालय अध्यापक बन गए थे, यानी सीनियर सेकेंडरी के टीचर बन गए थे और अंतर्गत्वा जिला शिक्षा पदाधिकारी सहरसा के द्वारा उनकी भी सेवा समाप्त कर दी गई है। अब सवाल उठता है दोस्तों कि आखिर शिक्षा विभाग की नज़र कहाँ थी? क्या सिर्फ व सिर्फ यादव नाम को देखकर ही उन्हें आरक्षण का लाभ दे दिया गया था? आखिर उन्होंने आवासीय प्रमाण पत्र भी अपने आवेदन के साथ अटैच किया होगा, साथ ही साथ काउंसलिंग के क्रम में उनके द्वारा आवासीय प्रमाण पत्र भी सुपुर्द किया गया होगा। तो आखिर उस वक्त कहाँ गए काउंसलिंग करने वाले कर्मी? क्यों नहीं ध्यान गया था उनका? क्या सिर्फ एक यादव टाइटल देखकर ही समझ गए कि इन्हें आरक्षण का लाभ मिलना चाहिए? बिहार राज्य से बाहर रहने के कारण उनकी सेवा समाप्त कर दी गई है और ये भी बीपीएससी टीआरई टू से संबंधित अभ्यर्थी थे। तो इस तरह से कुल चार बीपीएससी शिक्षकों की सेवा समाप्त कर दी गई है। देखना है कि और अन्य जिलों से कितने शिक्षकों की सेवा समाप्त की जाती है, क्योंकि माननीय पटना उच्च न्यायालय द्वारा पहले ही यह फैसला दे दिया गया है कि बिहार से बाहर के रहने वाले किसी भी अभ्यर्थी को आरक्षण का लाभ देय नहीं होगा। इसमें सबसे बड़ा सवाल ये खड़ा होगा कि 50 प्रतिशत का आरक्षण महिलाओं को दे नहीं होगा, चाहे उन्होंने स्टेट या फिर सीटेट में 60 प्रतिशत अंक प्राप्त क्यों न किया हो। हर हाल में उन्हें पुरुष अभ्यर्थियों के सीट पर ही बहाल होना होगा, ना कि बिहार के महिला अभ्यर्थियों के सीट पर उन्हें बहाल होना होगा। अभी ढेर सारे ऐसे शिक्षक होंगे जो महिला आरक्षण के लाभ पर बिहार में शिक्षिका बनी है, इनकी भी छटनी जरूर की जाएगी। प्रथम चरण में अभी सिर्फ और सिर्फ सीटेट या फिर स्टेट में अगर 60 प्रतिशत से कम अंक प्राप्त है तो इसके आधार पर उनकी सेवा समाप्त कर दी जा रही है। फिलहाल आज की खबर बस इतना ही। आप सभी हमारे इस वीडियो को लाइक करते हुए तमाम दोस्तों के पास शेयर कीजिए और अब दीजिए अपने ही दोस्त एसके चौधरी को इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।